राम राम मेरे किसान भाइयों, विकास शर्मा का भारत के सभी किसान भाइयों का राम राम। मेरे किसान भाइयों, आप देख रहे हो farming hindi advice channel और आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि हर किसान भाई अपने खेतों के अंदर ऑर्गेनिक खाद डालता है, जैसे वर्मी कंपोस्ट खाद डालता है, केचुआ वाला खाद डालता है। परंतु खाद तो बहुत सारा, बहुत मात्रा में किसान भाई डालता है अपने खेतों के अंदर केचुआ खाद, परंतु किसान भाई को पता कैसे चले कि अपने खेत के अंदर केचुए की मात्रा बड़ी है या घटी है, या है या नहीं है। इसका पता लगाने के लिए हमारे सामने है कालूराम जी। ये बताएंगे आप लोगों को, एक शानदार तरीका बताएंगे कि आपके खेत के अंदर कितनी मात्रा केचुए की है, ये अपने आप बता देंगे। तो कालूराम जी आप बताइए सबसे पहले।
केचुआ जिस खेत में केचुआ होएगा उस खाद का ये मिट्टी का ये बना देगा, गोली सी गोली सी बना के छोड़ देगा, तब ये पता लगेगा कि भी इस खेत में केंचुआ है।
केचुआ
अगर गोली सी गोली सी नहीं है तो इस खेत में केंचुए नहीं है।
नहीं है।
हाँ
तो जैसे कि अब नीचे दिखाओ आप, ये रंजका का खेत है इनका।
हम्म, ये देख लो,
अब ये देख लीजिए आप, ये मिट्टी की गोली सी गोली बना के छोड़ देता है ये केचुआ, खा खा के निकाल देता है, गोली बना देता है। ये देख लीजिए आप, मिट्टी को उपजाऊ करता है।
मिट्टी को उपजाऊ करता है।
इस तरह की ये जब गोली हो जाती है तो ये समझ लेना आप कि आपके खेत के अंदर केचुए की भरपूर मात्रा है और बहुत ज़्यादा आपका खेत भी उपजाऊ बन चुका है। अगर ऐसी गोली अगर आपके खेत में दिखाई नहीं देगी तो ये समझ लेना कि आपके खेत खेत के अंदर केचुए की मात्रा कम है। तो ये वर्मी जो केचुए होते हैं ये किसान मित्र कहलाते हैं और ये क्या करते हैं, मिट्टी को खा खा कर इसे गोली गोली बना देते हैं, उपजाऊ बना देते हैं मिट्टी को। इस खेत के अंदर जो कालूराम जी का ये खेत है, ये कितना बीघे का आपका?
सात बीघा का खेत है ये।
ये सात बीघे का ये खेत है, परंतु इस खेत के अंदर आप देखोगे हर जगह तो ये मतलब ओरिजिनल केच केचुआ का खाद डाला हुआ है। ये देख लीजिए, ये केचुआ की करामात है, ये देख लीजिए। हाँ, टेम्परेचर चल बहुत गर्म गर्म है, पर फिर भी केचुआ काम कर रहा है जमीन के अंदर। ये देख लीजिए, आगे चलते हैं, आगे और दिखा दूँ, ऐसी बात नहीं है। आप कहीं पर भी ले लो, आप ये देख लीजिए, हम चल रहे हैं, आप कहीं पर भी ले लो, ये ले लो, यहाँ ले लो आप, ये देख लीजिए आप। और दाना ऐसे बनाता है जैसे कोई मशीन भी नहीं बना सकती, ऐसा गोल दाना है, है ना। ये देख लीजिए मेरे किसान भाइयों, तो ये केचुआ कितना है आपके खेत के अंदर, इस तरीके से पता लगेगा मेरे किसान भाइयों। जमीन कितनी उपजाऊ है ये अपने आप आप लोगों को पता चल जाएगा। ये एक फॉर्मूला है, ये कोई नहीं बताएगा आपको भारत के अंदर, आपको ये सीखना पड़ेगा, ये छोटी छोटी बातों पे ध्यान देना पड़ेगा जब आप farming के अंदर आगे बढ़ोगे। अच्छा, ये दाना हर जगह मिलेगा। ये
हाँ, केंचुआ होएगा तो वहीं दाना मिलेगा।
कितना कितना खाद डाला आपने इस, इस खेत के अंदर?
केंच
केचुआ
इसके अंदर में मैंने पांच ट्राली बीघे की डाली हुई है।
पांच ट्रॉली बिकेगी।
हाँ, खाद खाद डाली है। और केंचुए तो हमने ले आकर डाले सिर्फ चार किलो, चार किलो डाले आज से तीन साल पहले।
हाँ, चार किलो
अब तो हाँ पूरे खेत में डाले थे, सात बीघा ज़मीन में चार किलो केंचुए डाले थे।
खेत में डालते क्या कैसे?
अब इससे ट्राली भर सकते हो बारिश होने के बाद में, इतने केंचुए हो जाते हैं।
इतने केचुए केचुए जाते हैं। अच्छा अच्छा, इसके अंदर जब मिट्टी में केचुए हैं, अच्छा मिट्टी खाने वाले।
हाँ, मिट्टी में, हाँ मिट्टी वाले केंचुए हैं। ये केंचुए दो प्रकार के होते हैं, एक तो गोबर वाला होता है और एक ज़मीन वाला होता है।
हाँ हाँ, एक वो तो जमीन वाला भी बहुत वो किसान का मित्र है वो भी।
हम्म हम्म
तो मतलब जब ये आपका खेत पूरा उपजाऊ हो चुका है, मेरे को ये लगता है, लगता नहीं है।
हाँ
तो देख लिया मेरे किसान भाइयों, एक आसान सा तरीके से आप पता लगा सकते हो कि मेरा खेत कितना उपजाऊ है। वर्मी कंपोस्ट खाद काम में लेने से जो ज़मीन के जो केचुए होते हैं उनकी तादाद बढ़ती है और जब बढ़ती है तो वो आपके खेत के अंदर काम करने लग जाते हैं एक मजदूर की तरह रात दिन मिट्टी खाते हैं और उसको निकालते जाते हैं, उसको उपजाऊ बनाते जाते हैं मिट्टी को और आपके खेत की मिट्टी को एक दिन बहुत ही शानदार उपजाऊ बना देते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।